Hello Friends, I am Sunita Kumari Sharma Assistant Professor in Biyani Girls Beard College. Today I am going to deliver my lecture on the Man Audio Visual Ads in Hindi Teaching. जैसा कि नाम से ही आपको पता चलता है कि श्रव्य दश्य साधनों का प्रियोग हिंदी सिक्षन में किस प्रिकार किया जाता और क्या इसका उप्योग है? सिक्षन एक बहु मुखी प्रिक्रिया है, इसके दोरान बहुती अनेक साधनों का प्रियोग हम सिक्षन के शेतर में करते हैं, जिसमें विभिनी विद्वानों का मत है कि सिक्षन के शेतर में नित नए प्रियोग होते रहते हैं, जिसमें हम द्रश्य स्रव्य साधनों का प्रि प्रियोग हम कर रहे हैं उनमें नमबर वन आता है शामपट ब्लैक बूर्ट शामपट का प्रियोग शिक्षन के छेत्र में बहुती रोचक तरीके से किया जाता है कहा जाता है कि हम सिक्षन के छेत्र में शामपट के बिना कुछ भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि एक कक्षा बिना शांपड के बिल्कुल विरांसी नजर आने लगती है क्योंकि सिक्षक का जो सबसे महत्पूर्ण साधन होता है वो है शांपड क्योंकि शांपड की वज़े से ही वो अपना संपूर्ण ग्यान विद्धियारतियों को लिख करके और दर्शा करके समझा सकता है बिना शांपड के वो कोई भी कारे नहीं कर सकता है उसी प्रकार से यदि हम दूसरा जो मैथर लेंगे वो है चार्ट चार्ट के साहिता से भी जो हिंदी शिक्षन के अंदर से शिक्षक प्रयोग करता है इन चल चित्रों की साहिता से हम एक विभिन प्रकार के जैसे वर्ण माला हम बाल को और चित्रों की सायता से बालक को हम बहुत अच्छे से समझा सकते हैं। से विद्यमान रह सकता है और ज्यादा समय तक उनके इसमर्ण शक्ति पर वो अंकित रह सकता है। लेक ऐसी चीज होती है जिसको की विद्यार्तियों के समुक रख करके वो चीज उनके सामने हम इस पस्ट रूप से समझा सकते हैं। तो विद्यार्तियों उसकी एक एक चीज के बारे में बहुती रोचकता से उसके बारे में ग्यान अरजित करते हैं। ठीक उसी प्रकार से यदि हम चीज दर्शक लेंगे प्रोजक्टर तो प्रोजक्टर में हम स्लाइट्स लेते हैं जिसमें विभिन प्रकार की स्लाइट्स हम बनाते हैं। प्रोजक्टर की साहता से अपने कोई बी पार्ट को बहुती अच्छे तरीके से प्रस्तूथ कर सकते हैं। चित्र विस्तारक यंत्र ले सकते हैं जैसे कि spider scops चित्र विस्तारक यंत्र में कोई भी छोटा सा जो चित्र होता है जिसको कि हम इस पस्ट रूप से दिखा नहीं पाते हैं विध्यारती पुस्तकों में देख नहीं पाता है तो इस चित्र विस्तारक यंत्र की सायता से उस च अशुद्धी जो होती है उसको हम दूर कर सकते है विद्हारती रेडियो के जरिये बहुत ही घ्यानार्जन करता है क्योंकि आजकल देखा जाता है कि रेडियो के माध्यम से विभिन प्रकार के कारिकरम आयोजीत किये साथे हैं शिक्षा से संबंधित तो उससे विध्यारतियों को काफी सायता मिलती है तो रेडियो भी हमारा श्रव विध्रश्य साधन का प्रम्हों के यह अंत्रमाना जाता है हमारा next point लेंगे दूर्शन दूर्शन एक ऐसा श्रव विध्रश्य साधन है जिसकी सायता से बालक देख भी सकता है और सुन भी सकता है क्योंकि इसके द्वारा हम विभिन प्रकार के परियावन से संबंदित और लेंग्वेज से संबंदित विभिन प्रकार के कहानिया नाटक विध्यारतियों को दिखा सकते हैं जेसे कि विध्यारतियों का मागदर्शन भी होगा साथ ही उनकी रोचक्ता और ज्ञान व्रध्ध हैं कि आज भी gramophone और lingvophone का प्रियोग किया जाता है और इसका प्रियोग हिंदी सिक्षन के चेतर में इसलिए किया जाता है ताकि जो भी वर्तनी संबंदी जो अशुद्धियां होती है उनको lingva phone की सायता से हम सुधार सकते हैं हमारा next point आता है tap recorder tape recorder में एक विध्यारती अपनी swim की भाषा tape कर सकता है और tape करके फिर दुबारा जब वो सुनता है तो उसको अपने swim की गलतियों का पता चलता है कि वो कहां गलतियां कर रहा है और कहां उसको सुधारना है इस प्रकार से tape recorder भी एक श्रव साधन है हम कह सकते हैं कि जो श्रव दरश्य साधन है वो तीन शब्दों से मिलकर बना हुआ है जैस श्रव प्लस दरश्य प्लस साधन इट में दरश्य का मतलब है जो देखा जा सके श्रवे का मतलब है जो सुना जा सके ऐसे साधन जो देखे और सुने जा सकते हैं उन्हें हम श्रवे द्रश्य साधन कहते हैं तो वास्तों में वर्तमान इस्तिती में जितने भी हमारे शिक्षा विध हैं वो इसी पद्दती पर जादा जोड़ देते हैं कि हमें सबसे ज़्यादा सिक्षा के छेत्र में श्रव दश्य सादनों का प्रियोग करना चाहिए ताकि नई नई टेक्नलोजी से विध्यारती अवगत हो सके और अपने सिक्षन को बहुती अच्छा और सुग्राय या सुइस्पस्ट बना सके और सभी के लिए उप्योगी सिध्य हो सके इसलिए हम मेरा माना है कि जो श्रव दश्य सादन जितने भी अध्यापक है उन्हें अपने सिक्षन के छेत्र में जरूर प्रियोग करना चाहिए और हिंदी सिक्षन के छेत्र में तो विशेश रूप से प्रियोग करना चीए क्योंकि हिंदी का छेत्र बहुती विशाल और विराठ है तो हिंदी जैसे छेत्र में यदि हम इन प्रियोगों का इन द्रश्य सर्वे साधनों का प्रियोग करते हैं तो नी संदे हमारा ये एक बहुत अच्छा साधन होगा जो की हिंदी के शेत्र में उन्हेती का श्रोथ होगा. Thank you, thank you, thank you. For further detail, please log on to www.gurukpo.com.